दोस्तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर accessibility menu और select to speak का option off होने के बाद भी जो हमारा accessibility का symbol है अभी भी हमारे मुवाइल में सो करता है तो दोस्तो अगर आपकी साथ भी सेम प्रोब्लम है तो इस वीडियो को पूरा देखें इस वीडियो को देखने के बाद आपकी problem 100% solve हो जाए अगर आपकी problem उन वीडियो में solve नहीं होती है क्योंकि बहुत सारे लड़कों की problem solve नहीं हुए है तो इस वीडियो को आप देखें यहाँ पर आपकी problem solve जाएगी तो हमें करना है दोस्तों इस symbol को off करने के लिए हमें अपनी मवाली की setting में जाना है setting में जाने के बाद आपक setting को off कर लें उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा ऊपर वीजन का option मिलेगा आपको वीजन पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर ही दो option मिलेगे पहला select speak और दूसरा talkback आपको इंसर कर लेना है कि यह दोनों option आपके off हो अगर इन दोनों में से कोई भी on ह होगा तो आपका यह symbol नहीं जाएगा तो आपको दोनों को check कर लेना है एक एक करके आपको off कर लेना है दोनों को यहाँ पर आपकी problem 100% solve हो जाएगी बड़ यहाँ पर भी आपकी problem solve नहीं होती है तो बहुत सरे मोईल में एक और option दिया रहता है यहाँ पर आपको scroll करके आप देवाला option आपका on है तो आपको क्या कर लेना है दूस्तो इस option को आपको off कर लेना है उसके बाद आप देखेंगे कि आपको जो accessibility का symbol था वो। गयवाज बस जगा है दोस्तों इतना करने के बाद भी अगर आपकी इस symbol गायब नहीं होता है यानि कि off नहीं होता है तो आपको क्या कर लेना है कि आपकी mobile को इपर switch off कीजिए restart कीजिए then 100% आपकी solution मिल जाएगा दोस्तो आपका जो stability का symbol है वो off हो जाएगा तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो कि आपकी problem solve होई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी ताक आपने इस channel को subscribe नेगे subscribe करके bell icon दोब लिजिए मिलते next video मैं तब तक के लिए bye bye